नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। मुख्य सचेतक राजस्थान के महेश जोशी हुआ करते थे, लेकिन उनके पास दो पद थे, उसमें से एक पद उनको छोड़ना पड़ा जो मुख्य सचेतक का था और वही पद अब यहाँ पर महेंद्र चौधरी को दे दिया गया है। लेकिन देखा जाए कि उन्हें यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष बनाने की भी पूरी तरीके से अपीलें की जा रही है। लगातार कहा जा रहा है कि यहाँ पर एक से एक बढ़कर उन्हें पद देना चाहिए, लेकिन वहीं पर आगे देखा जाए तो यहाँ पर अब महेंद्र चौधरी लगातार कहीं ना कहीं sachin pilot पर हमला बोलते नजर आए। उन्होंने अपनी बात को अलग-अलग तरीकों से रखा। उन्होंने साफ तौर पे ये कहा कि यहाँ पर sachin pilot को लेकर जो भी बयानबाजी हो रही है वो पार्टी के अंदर की बात है, पार्टी अंदरूनी तरीके से बात करेगी, उसको बाहर जिस तरीके से बनावटी तौर पे दिखाया जा रहा है उसको कहीं ना कहीं ख़त्म कर दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखा जाए तो यहाँ पर महेंद्र चौधरी ने कहीं ना कहीं सतीश पुनिया पर भी हमला बोल दिया। सतीश पुनिया बीजेपी के नेता है, उन्होंने एक साफ तौर पे कहा कि उन्हें बुरा लगता है यहाँ पर सतीश पुनिया के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सतीश पुनिया को कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री बनना है, लेकिन पार्टी उन्हें बिल्कुल आगे करती नजर नहीं आ रही। तो उन्होंने सतीश पुनिया को लेकर भी अपनी बात रखी। लेकिन अब देखा जाए यहाँ पर तो राजस्थान में ये मुद्दा, गहलोत पायलट का मुद्दा इतना ज़्यादा सर चढ़ चुका है कि यहाँ पर अब कम होने का नाम नहीं ले रहा और कहीं ना कहीं मुसीबतें जो बढ़ रही है वो sachin pilot के लिए और गहलोत दोनों के लिए बढ़ रही है, लेकिन साथ साथ पूरी कांग्रेस पार्टी के लिए, क्योंकि अंदरूनी कलह की वजह से यहाँ पर फायदा, अ, दूसरी पार्टियां उठा सकती है, जिसमें आम आदमी पार्टी भी हो सकती है, जिसमें यहाँ बीजेपी पार्टी भी हो सकती है। लेकिन इस बीच जो बड़ी जानकारी सामने आई, पहले वो साझा कर देती हूँ। उसमें कहा जा रहा है कि महेंद्र चौधरी ने खुद को कांग्रेस का समर्पित कार्यकर्ता भी बताया है। अब यहाँ पर माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री की पीछे की सीट पे वो बैठ रहे विधानसभा में और इतना अहम अधिकार उन्हें मिल गया। साथ ही साथ कार्यकर्ता की तरह काम कर रहे हैं वो, और पूर्व अध्यक्ष और उप उपनेता प्रतिपक्ष सतीश पुनिया पर जमकर हमला बोल रहे हैं। यानी कि देखा जाए उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि बीजेपी ने तो सतीश पुनिया को सबसे बड़ा धोखा दिया है, ये बात उन्होंने कही है। यहाँ पर उन्होंने कहा कि छात्र संघ चुनाव की याद भी दिलाते हुए साफ तौर पे देखा जाए तो एक नहीं दोनों ऐसे तमाम नेता हैं जो पायलट के खिलाफ खड़े और कहीं ना कहीं अपने इशारों इशारों में बीजेपी, अ, के कुछ नेताओं को टारगेट कर रहे हैं कि वो नेता अपने साथ आए तो फायदा होगा। तो क्या लगता है यहाँ पर पायलट गहलोत को लेकर? अपनी राय जरूर दें और तमाम खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।